हेलो एवरीवन, आज का ये जो आपका टॉपिक है वो है five year plans in India. ये देखिए, ये टॉपिक हम बहुत अच्छे से कर चुके हैं। अब इसके अंदर हम goals एंड अचीवमेंट्स, फिर भी हम इसको एक बार कर लेते हैं, आपको थोड़ा सा ये हो जाएगा कि जिस तरीके से केवीएस के सिलेबस में मेंशन है ना ये टॉपिक, तो इसमें कुछ थोड़ा बहुत जैसे कि अलग है तो उसको मैं आपको बताती चलूँगी। बाकी आपको सब कुछ आता है इसमें से, क्योंकि आपने ये five year plan वाला अच्छे से किया हुआ है। अब देखिए, एक तो हम ये देखेंगे इकोनॉमिक प्लानिंग क्या, एक इसमें क्या आवश्यकता हुई, फिर डायरेक्टिव प्लानिंग क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग क्या है, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स, ये पूछा है ना ये क्वेश्चन, ये ध्यान नहीं है मुझे, ये केवीएस में है या फिर आपका जो एचपीएससी का जो स्क्रीनिंग का है, ठीक है, जिसमें टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स के बारे में पूछा हुआ है। इसमें टाइप ऑफ इकोनॉमिक्स में क्या आएगा आपका, इसमें आएगा जैसे आपकी कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, ये नीचे दिया ही हुआ है, सोशलिस्ट इकोनॉमी, मिक्स्ड इकोनॉमी, तो तीनों की क्या मेरिट है, क्या डीमेरिट है। उसके बाद ये आपका अलग से टॉपिक हो जाएगा, ठीक है, प्लानिंग का आपका अलग से हो जाएगा। ऐसे ही long period, short period, goals of planning क्या है, इसकी क्या फीचर्स हैं, क्या सक्सेस रही, कितना सक्सेस रही, कितना फेलियर रही, तो इन सब बातों के बारे में हम जानेंगे। तो इसमें कुछ ज़्यादा कुछ ऐसा नहीं है, जहाँ जहाँ से क्वेश्चन आता है या आएगा वो मैं आपको बताती चलूँगी। आपको एक बार इसको रीड कर लेना है, शॉर्ट नोट्स इसके बना लेना है। What is economic planning? Economic planning क्या है? Economic planning refers to a system under which a central authority, जैसे कि उस टाइम पर क्या था, planning commission in India after independence, sets a set of targets and specific specifies a set of programs and policies to achieve those targets within the specific, specified period of time. इसका मतलब क्या हुआ कि इकोनॉमिक प्लानिंग क्या रेफर करती है, एक सिस्टम है, ठीक है ना, जो सेंट्रल अथॉरिटी के अंदर आता है। सेंट्रल अथॉरिटी क्या थी उस टाइम पे, प्लानिंग कमीशन। अब ये भी बात करेंगे प्लानिंग कमीशन कब आया, कब से क्या स्टार्ट हुआ। एक सेट करता है टारगेट को, ठीक, target, targets and specifies a set of program, कुछ मतलब स्पेसिफाइज करता कि कौन से प्रोग्राम चलाए जाएंगे, किस तरीके की पॉलिसी रहेंगी, ठीक है, और क-, किस तरीके से मतलब अचीव दोज, ये जो भी टारगेट अचीव करने किस में दिए हुए टाइम पीरियड में। तो कुल मिलाकर ये डेफिनेशन आपको क्या कहती है कि जो भी आपकी आर्थिक जो योजना होती है वो एक सेंट्रल अथॉरिटी के अंदर आती है। इसमें कुछ टारगेट, कुछ प्रोग्राम, पॉलिसीज मतलब सेट किए जाते हैं और इनको हमें अचीव करना होता है कि दिए हुए समय के अंदर। The principal focus is on the rational management of a scarce resources. दूसरी बात क्या है कि यहाँ पर जो भी हमारे रिसोर्स हैं, जितने भी हमारे हमेशा जो रिसोर्स हैं वो कैसे होते हैं, स्कार्स हमेशा नहीं होते। देखिए दोबारा मैं आपको बताती हूँ, जो स्कार्स रिसोर्स कब होते हैं, जब डिमांड ज़्यादा हो जाती है और सप्लाई कम रह जाती है। तो कभी भी जब किसी चीज़ की डिमांड भले ही वो कितनी ही मात्रा में क्यों ना, बहुत ज़्यादा मात्रा में भले ही हो, लेकिन जब उसकी डिमांड ज़्यादा हो जाएगी तो हाँ, अगर उसकी सप्लाई से तो वो हमेशा ही क्या हो जाएगा, फिर स्कार्स हो जाएगा।
स्कार्स क्या है? रिसोर्स को, जो हमारे रिसोर्स क्या है स्कार्स है, उनको किस तरीके से हमें रैशनल मैनेजमेंट करके उनको यूज करना है। The source, uh, resources are to be so rationally यानी कि optimally u-, uh, utilize that the social welfare is maximized along with GDP growth. वही है कि हमें इन, आ, रिसोर्स को इस तरीके से यूज करेंगे, समाज का जो कल्याण है वो मैक्सिमम हो उसके ग्रोथ के साथ साथ में। तो ये थी इसकी डेफिनेशन। अब उसके बाद है जैसे प्लानिंग कमीशन ने क्या डेफिनेशन दी है। Economic planning means utilization of countries resource in a different development activities in accordance with national priorities. वही है कि जो भी मतलब नेशनल हम इस तरीके से अपने जो भी रिसोर्स है कंट्री के वो इस तरीके से यूज करेंगे कि जो मतलब काम हमें पहले करना, ठीक है ना, नेशनल प्रायोरिटीज है जिस काम की उसको सबसे पहले करेंगे, बाद में, क्योंकि जो हमारे रिसोर्स स्कार्स होते तो आप सभी जानते हो कि पहले हमें वो काम करना चाहिए जो सबसे ज़रूरी। तो ये डेफिनेशन देख लेना एक बार क्या है। अभी तक सिर्फ आपसे अगर कहीं पर भी पूछेगा जो इकोनॉमिक, अ, जो प्लानिंग है उसकी डेफिनेशन है, थोड़ा सा आप ऊपर वाले को थोड़ा सा मॉडिफाई करके अपने तरीके से भी आप बता सकते हो। उसके बाद है कि in India the idea of economic planning become, uh, reality with the setting up of planning commission. देखिए जो भी प्लानिंग, अ, थी हमारी, जो भी इकोनॉमिक प्लानिंग थी, उनको कौन बना रहा था? प्लानिंग कमीशन। अब प्लानिंग कमीशन कब स्टेब्लिश हुआ था? 1950 में, ये हम अच्छी तरीके से जानते हैं। किसकी चेयरमैनशिप ऑफ प्रोफेसर महान महलनोबिस, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। It is important to note that the planning commission has now been abolished in January. आप सभी जानते हो कि 2015 में जो आपका, उम, प्लानिंग कमीशन था उसको एक तरीके से खारिज कर दिया गया, उसकी जगह कौन आ गया? नीति आयोग आ गया। और नीति आयोग को आपको अलग से पढ़ना ही पड़ेगा। अगर ये मैंने नहीं करवाया तो आप बता देना, अ, मेरे हिसाब से मैंने टॉपिक करवाया हुआ, फिर भी आप एक बार जांच पड़ताल करके मुझे बताना कि ये टॉपिक आपका कवर है या नहीं है करवाया हुआ शायद। In the Indian constitution refers to the economic and social planning exist in the concurrent list of the seven schedule. एक सेकेंड, बीच में कुछ छूट तो नहीं गया? नहीं, देखिए ये ध्यान रखना आपको कि पहले तो सबसे पहले क्या एक तरीके से जो हमारी, एक मिनट, हाँ ठीक है, जो हमारी इकोनॉमिक प्लानिंग है, कहाँ से लगा, जो हमारी इकोनॉमिक प्लानिंग है, इकोनॉमिक प्लानिंग ये स्टार्ट हो गई थी हमारी शायद 1947 से, 1947 या 49, ये मैं आपको कंफर्म करके बताऊंगी, 1947 है या 49 है।
देखिए इकोनॉमिक जो प्लानिंग है वो आपकी स्टार्ट हुई थी 26 जनवरी। अब ये ध्यान से सुनना ये शब्द, जनवरी 1949 को, ठीक है। जो आपका प्लानिंग कमीशन है वो आया आपका 1950 में। जो इनको फाइनलाइज करती थी एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, वो आई आपकी 1952 में। पहली पंचवर्षीय योजना स्टार्ट हुई आपकी 1951 में, ठीक है। तो ये सारा डेटा आप याद रखोगे कि कब क्या हुआ, कब क्या हुआ। और मतलब आप ये देखना कि 1950 से कब तक, अभी आपने देखा ना कि जो आपका प्लानिंग कमीशन है वो आपका ख़त्म हो चुका है, उसकी जगह कौन आ गया है, नीति आयोग। और ये कब आया, जनवरी 2015 में। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। उसके बाद देखिए जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है, reference to economic and social planning, जो भी आपकी आर्थिक और सामाजिक जो प्लानिंग है वो कहाँ पर आती है, कंकरेंट लिस्ट में आती है, ठीक है ना, जो कि सेवन शेड्यूल में है। अब एक होती है आपकी, उम, स्टेट लिस्ट होती है, ठीक है, और एक आपकी यानी कि एक तरीके से यूनियन लिस्ट होती है। तो जो यूनियन लिस्ट होती है उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का काम जितने भी ए, काम करने होते हैं गवर्नमेंट के, जितने भी जहाँ जहाँ काम करेगी तो वो आपके यूनियन लिस्ट में आ जाएंगे। स्टेट गवर्नमेंट में जहाँ जहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट काम करेगी। और कंकरेंट लिस्ट होती है कि जिसके ऊपर दोनों काम कर सकते हैं, स्टेट भी और सेंटर भी। लेकिन अगर मान लेते हैं कि सेंटर ने भी और स्टेट ने भी लॉ बना दिया तो सेंटर का लॉ चलेगा, स्टेट का नहीं। ऐसे ही फिर नीचे दिया हुआ है कि economic and social spheres of comprehensive planning, जो भी आपकी in, in India planning covers economic as well as social, यानी कि दोनों चीज़ों को हम सोशल प्लानिंग भी और मतलब आपकी इकोनॉमिक और सोशल दोनों तरीके की हमने प्लानिंग की बात की है। यदि हम बात करते हैं एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रेड, ये एग्जाम्पल है आपके इकोनॉमिक प्लानिंग के, ठीक है। यदि हम बात करते हैं एजुकेशन, हेल्थ, हाउसिंग, इनकी अगर हम बात करते हैं तो ये हैं आपके सोशल प्लानिंग के, ठीक। तो हम दोनों को लेकर चलते हैं तो कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या हो गया, सोशल और इकोनॉमिक दोनों को एक साथ लेकर चलना। सोशल का मतलब होता है सामाजिक और मतलब इकोनॉमिक का मतलब होता है आर्थिक। हिंदी में ऐसा कुछ नहीं है भाई कि आपको अलग से कुछ करने की ज़रूरत है। <clears throat> बस वैसे भी ये मैंने करवाया हुआ टॉपिक, इनको जस्ट मैं ऐसे ही आपको रिवाइज करवा रही हूँ। अगर कुछ थोड़ा बहुत छुटा होगा तो आपका कवर हो जाएगा। अब ये करें कि क्यों आवश्यकता थी, क्यों नीड थी, किसकी प्लानिंग की। तो देखिए क्यों आवश्यकता थी कि आपको जब आप एक तरीके से आज़ाद हुए तो उस टाइम पर किस तरीके का माहौल था, सारा सिस्टम खराब था, ठीक है ना। जो आपका एग्रीकल्चर है वो कैसा था, स्टे-, स्टेगनेंट हो चुका था, और भी बहुत सारी जो प्रॉब्लम थी वो मतलब एक तरीके से देश में दिखाई दे रही थी। तो ये सारी की सारी जो है प्रॉब्लम को हम ऐसे तो हम सोल्व नहीं कर सकते थे, तो इसके लिए हमें प्लान करने की ज़रूरत थी ताकि हम पटरी के ऊपर आ सकें। तो इसलिए जो मेनली है जो हमने इकोनॉमिक प्लानिंग है उनको स्टार्ट किया। और एक और बात बता देती हूँ यहाँ पर मैं कि जो आपकी, अ, इकोनॉमिक प्लानिंग है उसमें क्या है कि आप आज़ाद कब हुए थे? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है ना, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 1947 को। देखिए उस टाइम पर जवाहरलाल नेहरू जी, नेहरू जी का जो विजन था ना, वो चाहते थे कि हमारा इकोनॉमी ना सोशलिस्ट होनी चाहिए। सोशलिस्ट को आप सभी जानते हो कि जिसमें स-, अ, जो गवर्नमेंट है उसकी चले और गवर्नमेंट ही कहाँ पर उत्पादन करना है, कैसे करना है, किसके लिए करना है, ये सारा काम गवर्नमेंट करे। तो ये जो काम था वो सारा का सारा किसका होना चाहिए, गवर्नमेंट का। वो इससे प्रेरित थे जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। लेकिन फिर भी मतलब इससे प्रेरित होते हुए भी हम जो पूरा का पूरा जो सोशलिस्ट सिस्टम है वो अपने देश में लेकर नहीं आ सकते थे। तो इसलिए जो नेहरू जी हैं और स्वतंत्र भारत के जो अनेक नेता हैं और जो, अ, चिंतक थे, उन्होंने मिलकर क्या किया कि इकोनॉमी, हमारी इकोनॉमी में इस तरीके का सिस्टम चलेगा जिसमें कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट दोनों के गुण होने चाहिए। यानी कि एक तरीके से कैसी इकोनॉमी होनी चाहिए, मिक्स्ड इकोनॉमी होनी चाहिए। तो इस तरीके की चीज़ों को हम लेकर चलेंगे। तो ये भी देख लिया आपने कि मतलब जो आपकी क्या इकोनॉमिक प्लानिंग थी, क्या आवश्यकता थी। तो इसमें आवश्यकता में ऐसा कुछ नहीं है कि वही है कि जो इकोनॉमी हमारा जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो हमारी बैकवर्डनेस थी, स्टैगनेंट इकोनॉमी, तो इनको एक तरीके से आगे पटरी पर लाने के लिए हमें इनकी ज़रूरत थी। अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि what is free play of market forces. <coughs> Free play of market forces का मतलब होता है कि जिसमें सारा काम डिमांड और सप्लाई के आधार पर होता है। यहाँ पर जो प्रोड्यूसर होता है वो फ्री होता है, ठीक है ना, रिसोर्स के मामले में भी कि pro-, production of different goods and services with the view of maximising, uh, the profit. क्योंकि देखिए जो प्रोड्यूसर होता है ना, जो फ्री प्ले ऑफ मार्केट होता है, ठीक है ना, free play of market forces होती हैं या जो स्वतंत्र रूप से जो मांग और पूर्ति काम कर रही होती हैं, तो यहाँ पर वो क्या करेगा, जो प्रोड्यूसर होगा अपना प्रॉफिट को मैक्सिमम करेगा, ठीक है ना, मैक्सिमम करेगा। और क्या उत्पादन करना है, कहाँ पर उत्पादन करना है, वो अपने आप देखेगा। दे विल सिंपली प्रोड्यूस, ये वो ऐसी वस्तु का उत्पादन करेगा जिनकी कीमत ज़्यादा होगी, जहाँ से उसको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता होगा। वो ये मैटर नहीं करता कि पुअर जो हैं <clears throat> उनके लिए क्या मिनिमम मतलब फूड, शेल्टर, ये क्लोथिंग, उनको इससे कोई मतलब नहीं है। तो अपने प्रॉफिट को क्या करेगा, वो मैक्सिमाइज करेगा। वही है मैक्सिमाइजेशन ऑफ प्रॉफिट है।
Dominates the process of decision making, social welfare is given only notational priority. तो उसका तो बस यही है, नोटेशनल जो प्रायोरिटी है मेन, उसका बस यही काम है कि उसका प्रॉफिट जो है मैक्सिमम होना चाहिए। प्रॉफिट मैक्सिमम कहाँ होता है? जहाँ पर डिमांड एंड सप्लाई ऑटोमेटिक काम करते हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था या कैपिटलिस्ट इकोनॉमी। तो इसको हम कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के नाम से जानते हैं और इसी को हम क्या बोलते हैं? डायरेक्टिव प्लानिंग, ठीक है ना, क्या बोलते हैं? डायरेक्टिव प्लानिंग। तो बस यही दिया हुआ है यहाँ पर कि डायरेक्टिव प्लानिंग। तो डायरेक्टिव प्लानिंग में सिर्फ आपने ये देखना है कि जहाँ पर ऑटोमेटिक काम करेगा, जहाँ पर डिमांड और सप्लाई ऑटोमेटिक काम कर रही है, वो आपकी डायरेक्टिव प्लानिंग है। डायरेक्ट को क्या बोलते हैं? <clears throat> एक तरीके से मतलब जो बिल्कुल, अ, डायरेक्ट तरीके से क्या काम कर रही है यहाँ पर डिमांड और सप्लाई, और इसी को हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के नाम से जानते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव में दोनों आ जाएंगे, आपका एक तरीके से प्राइवेट सेक्टर भी आ जाएगा और गवर्नमेंट भी आ जाएगी। तो डायरेक्टिव प्लानिंग के अंदर हम देख लेते हैं क्या क्या <clears throat> कि refer, <coughs> refers to a system in which planning is introduced just to direct the forces of, uh, वही है डिमांड और सप्लाई काम कर रही है यहाँ पर, और system does not go wayward from the state of equilibrium. In such planning there no direct participation of the state, यानी कि वही है कि गवर्नमेंट तो है ही नहीं यहाँ पर। It is more like, यानी कि गवर्नमेंट का कोई काम नहीं है। It is more like directing, uh, directing the private sector with regard to set does and does not, doesn't, so that the national interest does not suffer while individual gains are allowed the maximize. तो यहाँ पर क्या बताया है कि जो भी गेन होगा ना डायरेक्टिव प्लानिंग में, वो किसका होगा? इंडिविजुअल का होगा, ठीक है, पर्टिकुलर जो वहाँ पर काम कर रहा है, यानी कि प्राइवेट सेक्टर यहाँ पर काम कर रहा है। Directive planning is pursued in, वही है कि इसको पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के नाम से हम जानते हैं। आगे ये पर्टिकुलर नाम से मेंशन होंगी, ठीक है ना। और कंप्रीहेंसिव मैंने आपको बता ही दिया कि जहाँ पर सोशलिस्ट इकोनॉमी होती है, ठीक है ना, comprehensive planning pursued in a socialist economy as well mixed, यानी कि दोनों के दोनों प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों काम करती हैं, ठीक है, प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर। तो अगर पूछ ले कॉम्प्रिहेंसिव में क्या होता है, दोनों होती हैं, और डायरेक्टिव में खाली प्राइवेट सेक्टर होता है। वही है कि while individual gains are allowed to be maximise under capitalist, यानी कि उस आपने देखा ना कि जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है वहाँ पर इंडिविजुअल का जो गेन होता है उसको मैक्सिमाइज करना, करने का मतलब एक तरीके से अलाउ होता है। सोशल गेन्स यानी कि collective are fostered through the direct participation of the state as under socialism. वही है कि अगर कलेक्टिव गेन्स देखना तो आपका कैसा होना चाहिए, मतलब एक तरीके से सोशलिस्ट इकोनॉमी होनी चाहिए, समाजवाद अर्थव्यवस्था होनी चाहिए। बस आगे आपको ये बताएंगे। ये क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखना। टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स, तो एक कैपिटलिस्ट होती है, सोशलिस्ट होती है, मिक्स्ड होती है। तो अभी मैं आपको एक बार यहाँ पर डिफाइन कर देती हूँ, फिर आप इसको एक बार थोड़ा सा देख लेना। कैपिटलिस्ट को बोलते हैं हिंदी में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जो डिमांड और सप्लाई के आधार पर काम करती है। वही आपने देख लिया कि प्रॉफिट मैक्स, ये बहुत पहले हम कर चुके हैं स्टार्टिंग में ही, ठीक है ना। थोड़ा मोटा मोटा मैं आपको बता देती हूँ।
तो एक ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जो डिमांड और सप्लाई के आधार पर काम करती है, ठीक है। यहाँ पर जो, अ, प्राइवेट सेक्टर का बोलबाला होता है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो लेबर है उसको एक्सप्लॉइट किया जाता है, उन चीज़ों को प्रोड्यूस किया जाता है जिसके प्राइस ज़्यादा हैं, जहाँ से जो प्रोड्यूसर है उसको प्रॉफिट ज़्यादा होने की संभावना है। तो बस यही है इसका, ठीक। और अब यहाँ पर देखते हैं कि कैपिटलिस्ट इकोनॉमी क्या, इसको डिफाइन करेंगे as the one in which means of production are owned by the individual, यानी कि इंडिविजुअल उसको उसका ओनर होता है, and the individual are free to take their economic, वो अपना इकोनॉमिक डिसीजन अपना आप अपने आप लेगा, और कहाँ पर लेगा, जहाँ पर as guided by the principle, यानी कि इसके आधार पर लेगा वो। तो वही दिखा हुआ है ना, ये दिखाया हुआ कि ये डिमांड है सप्लाई, इसके आधार पर ये काम करेंगे। इसके कुछ फीचर्स हैं, इनको ध्यान से देखना, ठीक, एक भी फीचर्स नहीं छूटने पाए। There is a private ownership, यानी कि सारी प्राइवेट सेक्टर का काम है यहाँ पर, और प्रॉफिट को क्या करेंगे, means of production are used, यानी कि इस तरीके से जो साधन है उत्पादन के उनको इस तरीके से यूज करेंगे कि जो लाभ है वो मैक्सिमम हो सके। The role of government largely confined the maintenance of, सिर्फ जो सरकार का काम होता है ना, सिर्फ ये काम होता है, ठीक है ना, कि वो क्या करेगी, मेंटेन करेगी लॉ एंड ऑर्डर और डिफेंस को, बाकी और कोई काम नहीं, कहाँ उत्पादन कितना किसके लिए, कुछ नहीं है ये ऐसा। The principal merits of this system, तो वो करें कि अगर इसकी क्या मतलब एक तरीके से मेरिट है, क्या अच्छाइयाँ हैं इसकी, तो एक अच्छाई है कि यहाँ पर सेल्फ मतलब जो प्रमोट होता है ना, सेल्फ इंटरेस्ट प्रमोट होता है। देखिए एक आपको कोई भी काम छोड़ दिया जाए, आपको कह दिया जाए कि आप जिस मर्जी जिस वस्तु का उत्पादन करो, तो आप एक तरीके से चूज कर लोगे ना कि मैं, मैं मतलब ये काम करने वाली हूँ। <clears throat> जैसे कि आपने जो भी बच्चे ये वीडियो देख रहे होंगे तो आप सभी ने एम ए इकोनॉमिक्स की हुई है, ठीक। तो ये एम ए इकोनॉमिक्स जो करने का विचार है, ये खुद का आपका विचार है या किसी ने आपके ऊपर थोप दिया? अगर कोई काम आपके ऊपर थोप के करवाया जाता है, ज़बरदस्ती अगर कोई काम करवाया जाता है, तो उसमें जो है एक तरीके से जितना हम कर सकते हैं उतना हम नहीं कर पाते, क्योंकि वो क्या होता है कि ज़बरदस्ती होती है। तो सेल्फ इंटरेस्ट का मतलब होता है हम अपनी मर्जी से काम करें। जहाँ पर अपनी मर्जी से काम करोगे तो मेहनत भी ज़्यादा करोगे, वेस्टेज कम करोगे, तो प्रॉफिट तो अपने आप ही मैक्सिमम नहीं हो जाएगा। तो करें कि ये प्रमोट करती है मतलब सेल्फ इंटरेस्ट को। Profit maximise and growth are accelerated, तो ग्रोथ भी अच्छी होती है यहाँ पर जो कैपिटल, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी होती है। अब देखिए डीमेरिट तो इसकी क्या होती है कि यहाँ पर जो है ना, the principal demerit of this system क्या इग्नोर किया जाता है, कलेक्टिव इंटरेस्ट, यानी कि सबको नहीं देखा जाता, भी गरीब है तो पड़े रहो यहाँ पर, किसी से कोई मतलब थोड़ा, जो जिस चीज़ की बिक-, बिक्री हो रही है ना सिर्फ उसी चीज़ को प्रोड्यूस करेंगे, तो जहाँ से इनको बेनिफिट हो रहा है। Only those goods are produce which yield high, यानी कि जहाँ से ज़्यादा benefit accordingly production is directed to satisfy needs, यानी कि वही उत्पादन जो अमीरों की आवश्यकता को पूरा करता है, क्योंकि अमीर ही तो लेंगे ज़्यादा प्राइस पर। द पुअर पीपल, यानी कि जब सबसे ज़्यादा जो सफ़र करता है कौन करता है, पुअर पीपल करता है। There is growth without social justice, growth तो होती है लेकिन न्याय नहीं होता।
न्याय के साथ ग्रोथ नहीं होती। Social justice, social justice achieved when the process of economic growth leads to equitable distribution in, यानी कि वही है इनकम का और जो वेल्थ का अगर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन है तो कहेंगे मतलब न्याय के साथ ग्रोथ। अब आता सोशलिस्ट इकोनॉमी। सोशलिस्ट इकोनॉमी एक ऐसी इकोनॉमी होती है, देख ना, देख रहे हो ना कि सभी चल रहे हैं, ठीक है ना, सबको एक साथ लेकर चला जाता, सबके बारे में सोचा जाता, गवर्नमेंट यहाँ पर <clears throat> पूरा रोल प्ले करती, कहाँ उत्पादन करना, किसके लिए उत्पादन करना, कौन सी वस्तु का उत्पादन करना। Socialist economy one is, uh, one in which there is a social ownership of the means of production, यानी कि सोशल का मतलब सरकार की मतलब उत्पादन के जो संसाधन हैं उनके ऊपर क्या है, ओनरशिप है, यानी कि उनके मालिक सरकार है। The economic decisions are taken by some central authority of the government, यानी कि जो भी सेंट्रल अथॉरिटी होगी वही डिसीजन लेगी और क्या करेगी, देश के जो स-, समाज का जो वेलफेयर है उसको मैक्सिमम करेगी। वहाँ पर क्या था, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कि वो अपना प्रॉफिट मैक्सिमम करेंगे। अब है इसकी विशेषताएं ऐसे ही <clears throat> जो उत्पादन के साधन हैं वो collective owned by the society, यानी कि सारी सोसाइटी के लिए होते हैं, अ, और there is public ownership of the means of, यानी कि पब्लिक ओनरशिप का मतलब सरकार की मतलब ओनरशिप है यहाँ पर, मालिकाना हक किसका, सरकार का। Means of production are used in a manner such the social, वह करे कि जो उत्पादन के साधन हैं उनको इस तरीके से यूज किया जाता है कि समाज का जो वेलफेयर है वो मैक्सिमम हो सके। वेलफेयर क्या होता है, कल्याण। सोशल क्या होता है, समाज। देयर इज डायरेक्ट पार्टिसिपेशन, यहाँ पर बिल्कुल डायरेक्ट पार्टिसिपेशन होता है सरकार का, यानी कि डायरेक्ट गवर्नमेंट ही काम कर रही होती है। The role of government is not merely confined law and order, बस ये नहीं है कि सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर और डिफेंस को देखेगी, सारा काम खुद ही वो कर रही है। मेरिट क्या है भाई कि इक्वलिटी आती है भाई, जो भी इनकम, अ, है उसका डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल होगा, क्योंकि सबके लिए सबको के हिसाब से उत्पादन हो रहा है, नहीं ऐसा नहीं किसी कुछ आदमियों के हिसाब से हो रहा है। ग्रोथ प्रोसेस बिकम्स इंक्लूसिव, यानी कि ग्रोथ होगी इंक्लूसिव क्या, सबको साथ में लेकर चल रहे हैं। And is based on the principle of, यानी कि न्याय हो रहा भाई, सबके साथ, समाज के साथ न्याय के साथ काम किया जा रहा। अब डीमेरिट्स में देख लेना कि अगर मतलब क्या होगी, स्लो प्रोसेस होगी अगर सरकार ऐसे करेगी तो, सरकार ही सारा काम संभालेगी तो। This is because production is not directed by the principle, यानी कि यहाँ पर प्रॉफिट मैक्सिमाइज तो हो ही नहीं रहा। Instead is directly by the principle of equity and justice. It is, it is owing to, uh, <clears throat> it is owing the, to the demerits the, uh, erstwhile socialist economics like Soviet Union, China. तो वह करें कि देखिए ये इकोनॉमी ना, सोवियत यूनियन हो गया, चाइना हो गया, तो ये है भैया, इस तरीके से इनके नाम याद रख लेना कुछ के।
अब देखिए मिक्स्ड इकोनॉमी, देख रहे हैं ना कि ये हमारी अर्थव्यवस्था, ये प्राइवेट सेक्टर है और ये पब्लिक सेक्टर है, ठीक है, तो दोनों काम कर रहे हैं, तो मिक्स्ड इकोनॉमी में हो जाएंगे दोनों के दोनों, कि यहाँ पर प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन की भी बात होगी और सोशल वेलफेयर की भी बात होगी। वही है कि यहाँ पर क्या है कि मिक्स्ड इकोनॉमी के अंदर प्राइवेट एज वेल पब्लिक, ठीक है, दोनों होंगे, उत्पादन के साधन की ओनरशिप दोनों के पास होगी। Production decision are govern, govern by largely by the principle of profit maximization but not without checks and balance of a social justice, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो भी उत्पादन होगा वो दोनों के दोनों जो है प्राइवेट सेक्टर और सोशल, यानी कि प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट दोनों <clears throat> कर रहे होंगे। उसके बाद देखना कि इसकी, अ, फीचर्स क्या हैं, इसके फीचर्स क्या हैं कि means of production are own by, वही है कि दोनों का ओनरशिप है। उसके बाद है कि private sector production decision govern by the, वही है कि प्राइवेट सेक्टर अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज करेगा और जो पब्लिक सेक्टर किस काम आ रहा है कि सो-, जो वेलफेयर है यानी कि वो मैक्सिमम हो जाए। प्राइवेट और public sectors play significant role in the process, यानी कि दोनों ही उत्पादन में एक अहम रोल प्ले करते हैं। मेरिट देख लेते हैं कि भाई दोनों जो है समाज का भी भला हो रहा है और उनका खुद का भी जो प्राइवेट सेक्टर काम करना चाह रहा है तो उसका भी प्रॉफिट मैक्सिमम हो रहा है। जीडीपी जो है बढ़ती हुई नजर आ रही है। On the other hand social justice यानी कि सोशल जस्टिस भी है। तो ये सारे काम हैं। अब इसकी डीमेरिट्स हैं कुछ देख लेना कि मतलब पहली बात तो है कि इंडिया कैसा है, इंडिया जो है आपकी mixed economy. The principal demerits that govern, government sector is often inflicted with the corruption, यानी कि जो भी गवर्नमेंट का सेक्टर वहाँ पर करप्शन ज़्यादा है और लीडिंग टू यानी कि एफिशिएंसी की कमी है, प्रोडक्टिविटी की कमी है। आप देखते हो ना कि एक बार आप किस लिए मेहनत कर रहे हो कि सरकारी नौकरी मिल जाए, अगर सक-, सरकारी नौकरी मिलने के बाद हम बहुत अच्छे से अगर मेहनत करते रहे तो इकोनॉमी अच्छे से चलती रहेगी। लेकिन क्या करते हैं, जैसे गवर्नमेंट जॉब मिल जाती है तो हम आलसी हो जाते हैं कि मिल गई ना एक बार, हमने बहुत मेहनत करी है, बड़ी मुश्किल से मिली है, तो हम अब बैठ कर खाएंगे। ऐसा नहीं करना आपको। जब आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी तो आपको अच्छे से ही काम करना है। It is owing to the, uh, this demerits that the mixed economy like India gradually, um, opting for privatization and public, वो ये दोनों, uh, एक साथ काम कर रहे हैं, तो बस इतना ही है इसके अंदर। अब उसके बाद है कि long period and short period goals of planning है कि थोड़े समय के लिए और लंबे समय के लिए कौन-कौन से goals थे। लॉन्ग पीरियड goals क्या होते हैं, are common, common to, common to all the five year plans and the therefore generally studied as a common goals of five year plan और ऑब्जेक्टिव प्लानिंग। वही है कि जो हमारे objectives प्लानिंग है या जो कॉमन goals हैं वो जो हम पूरे पाँच साल में हम कवर करें। शॉर्ट क्या हो गया, एक प्लान स्पेसिफिक होता है and generally studies objectives of a plan, ठीक है ना। तो करें कि short period goals are plan specific, ठीक है ना। तो एक प्लान स्पेसिफिक होता है इसके अंदर कि भाई जैसे कम समय में एक मतलब हमें पता होता है कि हमें एक पर्टिकुलर किसी एक प्लान के ऊपर काम करना है।
अच्छा ये देखिए एक बार, इनको एक बार पढ़ लेना, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको अब मैं आपको बताऊं। Truly speaking short period objective वही है कि जो मतलब प्लान टू प्लान चलेंगे, शॉर्ट रन तो वो होते हैं, ठीक है ना। और उसके बाद है कि with the view of achieving the long period objective planning और द कॉमन goals, यानी कि जो भी कॉमन goals होते हैं जो पूरे पाँच साल में आपको प्राप्त करने हैं। <clears throat> देखो क्या लिखा कि अगर गोल ही नहीं होंगे तो क्या प्लानिंग करोगे आप, ठीक है। तो लॉन्ग पीरियड goals ऑब्जेक्टिव क्या है, बस ये देख लेते हैं, goals या ऑब्जेक्टिव। पहली बात तो लॉन्ग पीरियड में हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है कि जीडीपी ग्रोथ के बारे में हम बात करेंगे, ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्शन, कि gross domestic product implies increase the level of output in the economy, it implies an increase in the flow of goods. देखिए अगर हमारी जीडीपी बढ़ेगी तो गुड्स और सर्विसेज का उत्पादन भी बढ़ेगा इकोनॉमी के अंदर। When the increase in the flow of goods and services consist, consistent over, over a long period of time is called the economic growth. तो वो कह रहे हैं कि when the increase in the flow, जब वस्तु और सेवाओं का उत्पादन बढ़ता है कंसिस्टेंट यानी कि लगातार एक लंबे समय तक, तो उसको बोलते हैं कि इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है देश की। जीडीपी ग्रोथ से लीड्स टू इकोनॉमिक, जो जीडीपी ग्रोथ होती है वो लीड करती है किसको, इकोनॉमिक ग्रोथ को। Increase in GDP leads to economic growth implies consistent increase, वही ऊपर वाली बातें हैं इसमें। उसके बाद है कि इंक्रीज इन जीडीपी डिपेंड्स, ये ध्यान रखना कि दो वो फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। Increase in resource base of the country, या तो आपके पास संसाधन जो है ना रिसोर्स पहले के कंपेयर में ज़्यादा हो जाए, उनका बेस बड़ा हो जाए, तब मतलब आपकी जीडीपी बढ़ेगी। दूसरा इंक्रीज या आपके जो प्रोडक्टिविटी है ना वो बढ़ जाए, ठीक है ना, पर यूनिट जो output per unit of input है, यानी कि जितना हम इनपुट यूज कर रहे थे उससे या हमारी उत्पादक ज़्यादा हो जाए, ठीक है ना, किसी नई टेक्नोलॉजी से, तो भी हमारी जो है ना ग्रोथ है हो सकती है, ठीक है। तो वही है कि डिस्कवरी हो जाए नए रिसोर्स या फिर कोई अच्छी, कोई अच्छी टेक्नोलॉजी आ जाए। जैसे यहाँ पर देखिए, आप देख पा रहे होगे ना नीचे कि हमने इन्वेस्ट, ए, ए, एक तरीके से हमने इन्वेंट, इन्वेंट किए कि पहले क्या था, हाथ से कटाई करते थे, अब हार्वेस्टर आ गया आपके, ठीक, इधर देखो थ्रेसर आ गए, गेहूं निकालने वाली मशीन आ गई। तो पहले के कंपेयर में है ना, देखिए पहले जब हाथ से करते थे तो प्रोडक्टिविटी और बहुत कम थी, फिर ये आए, उसके बाद आप देखिए अब ये डायरेक्ट ही आपके गेहूं एकदम मतलब तुरंत ही अलग हो जाते हैं, जो दोनों के मतलब गेहूं और जो उसका भूसा होता है दोनों ही अलग हो जाते हैं। यहाँ पर क्या था, पहले काटते थे, इकट्ठा करते थे, फिर निकालते थे सूखने के बाद, यहाँ पर ऐसा था। तो वो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी राइज हुई है वैसे वैसे उत्पादकता जो है बढ़ी है।
एक हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था कि पूर्ण रोजगार मिलना चाहिए, और आप सभी जानते हैं, देखिए डेफिनेशन दी हुई है कि फुल एम्प्लॉयमेंट क्या रेफर करता है, situation when all the people who are able to work, यानी कि जो भी काम करने योग्य हैं और जो इच्छुक है उनको at the market wage rate, ये ध्यान रखना कि दिए हुए मार्केट वेज रेट पर क्या गेटिंग वर्क, वो, वो काम को प्राप्त कर लेंगे। तो ये डेफिनेशन याद रखना हमेशा। देखिए दिए हुए वेज रेट की बात करें, दूसरे शब्दों में हम कहें तो those who are able to work, willing to work must get work, उनको पक्का काम मिल जाएगा। This is social objective planning, ठीक है ना। तो ये एक तरीके से प्लान था। अब देखिए the objective of full employment, वो करेंगे जो पूर्ण रोजगार का जो फोकस था वो क्या था, सबको साथ में इंक्लूसिव ग्रोथ थी। अब इंक्लूसिव ग्रोथ किसके implies that more and more people should participate, यानी कि जो भी ग्रोथ है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का सहयोग होना चाहिए। Benefits of growth must be shared across wider section of the society, भाई जो सबसे लास्ट लाइन में खड़ा है ना उस, उस व्यक्ति तक भी इसका बेनिफिट पहुंचना चाहिए। अब ये भी ध्यान रखना, ये मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, मैं आपको जब बताती हूँ ना कि फुल एम्प्लॉयमेंट है तो फुल एम्प्लॉयमेंट में मैं आपको बार बार बताती हूँ, फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि वहाँ पर जीरो बेरोजगारी, यहाँ पर फ्रिक्शनल और स्ट्रक्चरल दो तरीके का अनएम्प्लॉयमेंट, यानी कि पाँच या साढ़े पाँच परसेंट के अराउंड जो है बेरोजगारी इकोनॉमी में ऑलवेज रहेगी रहेगी, जिसको हम नेचुरल अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। Full employment by no means should be considered as a situation of, वही है कि यहाँ पर ऐसा नहीं कि जीरो बेरोजगारी है। इकोनॉमी के अंदर क्या होता है, in an economy there is always some natural rate of unemployment, कुछ नेचुरल जो है ना प्राकृतिक बेरोजगारी की दर रहेगी रहेगी। विच, अच्छा ये कंसेप्ट किसने दिया था, जब आपने फिलिप्स करा किया था तो मुझे बताना इसको, ठीक है ना, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Which is the minimum rate of unemployment caused by structural change in the system of a production, यानी कि इसका मतलब क्या है कि इकोनॉमी के अंदर कुछ स्ट्रक्चरल चेंज आ जाए, जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे फ्रिक्शनल और स्ट्रक्चरल, तो वो करें कि विच इज मिनिमम, एक मिनिमम रेट है ये बेरोजगारी का जो structural change in the system of production, यानी कि कोई भी टेक्नोलॉजी अगर चेंज हो जाए, मैं पहले बता चुकी हूँ, आप जब तक इस वीडियो तक पहुंचोगे तो वो चीज़ें आप कर चुके होगे। Structural change by and large are related to the introduction of a new technology, यानी कि कोई नई टेक्नोलॉजी है, स्ट्रक्चरल चेंज का मतलब ये है प्रोडक्शन सिस्टम है। Because of this change people tend to remain unemployed for some time, यानी कि देखिए जैसे अब आप देखिए जैसे कोरोना आया तो कोरोना के बाद क्या हुआ कि जो टीचर्स थे उनको क्या था, ऑफलाइन से ऑनलाइन मोड पर आ-, आना पड़ा। जो ऑनलाइन को एक तरीके से संभाल पाए, वो आ पाए, काम कर पाए, तो वो तो काम करते रहे। जिनको ऐसा लगा कि मैं तो कभी नहीं कर पाऊंगा तो उनको काम छोड़ना पड़ा। तो जब भी नई टेक्नोलॉजी आती है तो जो कुछ लोग उसको अडेप्ट नहीं कर पाते उनको वो काम छोड़ना पड़ता, तो कुछ समय के लिए वो बेरोजगार, लंबे समय के लिए बेरोजगार हो जाते हैं। स्ट्रक्चरल चेंज का मतलब होता है। नेचुरल रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, इसको also called the structural unemployment इसके नाम से भी हम जानते हैं। It is consistent with a situation of full employment, ठीक है। वैसे अगर आपसे पूछे ना कि यहाँ पर फुल एम्प्लॉयमेंट में दो तरीके की बेरोजगारी, फ्रिक्शनल और स्ट्रक्चरल।
अब वो करें कि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन या equity. Economic growth would becomes meaningless exercise if the benefits of growth accrue to only a handful of people in the society. ये कुछ ऑब्जर्वेशन दी हुई है कि growth serves, uh, virtually no purpose in society where rich tend to become richer, the poor continues. वो एक ही ऐसा नहीं है कि मतलब जो गरीब है गरीब होते रहे, अमीर अमीर होते रहे। Benefits of growth must spread across, यानी कि सबको बेनिफिट मिलना चाहिए इसका। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब ये है। Equitable distribution of income implies social equality and this is one of the principal objective और goals of planning in India. बस वो ये है कि मतलब सारा समाज में इक्वलिटी होनी चाहिए। अब इसको देख लेते हैं कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन और इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या डिफरेंस है। Would mean every individual in, in society gets the same share in the country of national income. Equal distribution का मतलब ये है, देखिए इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब समझिए कि यदि 500 रुपये आपकी जीडीपी है, ठीक है, और यहाँ पर 50 व्यक्ति रहते हैं, तो यहाँ पर सबके पास कितना आया, दस दस रुपये। तो ये हो गया इक्वल, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। और इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या है, दोबारा देखते हैं एक बार। It would imply situation when a doctor gets the same salary as a clerk in the hospital. No society would ever seek a situation like, चाहे डॉक्टर हो, चाहे क्लर्क हो, चाहे टीचर हो, चाहे पियोन हो, सबको एक जैसी सैलरी मिलेगी, तो यानी कि एक जैसा व्यवहार होगा सबके साथ। लेकिन इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन में क्या डिफरेंस है कि यहाँ पर इक्विटेबल का मतलब है कि जैसे टीचर है, टीचर की अलग रहेगी, क्लर्क की अलग रहेगी, डॉक्टर की अलग रहेगी, इस तरीके से डिवाइडेड है। On the other hand, refers to a situation when difference in income are allowed but only within certain limits. These difference are socially, एक सेकेंड रुकिए, क्या प्रॉब्लम हो गई, देखिए, these difference are socially unwanted and are to be proportionate to the difference in the qualification. वही आ गया हमारे कि क्वालिफिकेशन स्किल के हिसाब से जिस तरीके के आपके पास स्किल्स है वैसे ही आपको पैसे मिलेंगे जॉब के। जैसे मैंने बताया कि, अ, डॉक्टर्स को प्राप्त होते हैं पचास हज़ार रुपये, ठीक, और while on other hand factors factory workers gets मतलब पचास हज़ार इंटायर ईयर, यानी कि कितना, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि यदि एक डॉक्टर एक घंटे में एक सर्जरी कर देता तो उसको पचास हज़ार रुपये मिल जाते हैं, लेकिन यदि एक व-, जो फैक्ट्री में वर्कर है यदि वो आठ घंटे काम करता है ठीक है ना, द इंटायर ईयर, पूरे साल में, तो उसको जब पचास हज़ार रुपये मिलते हैं। तो ये डिफरेंस आ गया ना आपको उसकी क्वालिफिकेशन और इन चीज़ों के देखते हुए। Equity in terms of equitable distribution of income implies that economic growth is related to the social justice. तो कहें कि इक्विटी का मतलब है कि समाज के साथ न्याय करके चलो भाई। देखिए क्लर्क और डॉक्टर को अगर एक जैसी सैलरी दोगे तो न्याय थोड़ा ही। It is only when economic growth related social justice, तो वह करें कि समाज के साथ न्याय के साथ ये रिलेटेड। तो आपको डिफरेंस पता होगा ना इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन में, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन में, कि इनमें क्या अंतर है। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब था जितनी इनकम है उसको जितने भी व्यक्ति उनसे डिवाइड कर दो, सबके हिस्से इक्वल आ जाएगी। यहाँ पर जैसे जैसे उनकी कैटेगरी है उसके हिसाब से डिवाइड कर दिया। The basic idea was not, इसमें भी कुछ नहीं दिया होगा, एक सेकेंड, थोड़ा सा हमें बैक में जाना पड़ेगा। अच्छा अच्छा अच्छा, हमने ये नीचे छोड़ दिया यहाँ पर। देखिए और क्या है, लॉन्ग टर्म, अ, मॉडर्नाइजेशन की बात करते हैं, ठीक है, नई नई टेक्नोलॉजी आनी चाहिए, इन चीज़ों की बात की जाती है। वह उसके बाद यहाँ पर बात है कि इट रेफर्स टू, एक second, it refers to updation and, uh, adaptation of modern technology process of growth. अब नीचे यहाँ पर एक एग्जांपल दिया हुआ जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन का, ठीक है ना, कि green revolution in India agriculture is well known example of, हाँ, वो करें कि यहाँ पर एक एग्जांपल है ये नई टेक्नोलॉजी का, ठीक। इसके बाद हमारा ना एक तरीके क्रांतिकारी चेंज हुए। रिसेंटली आईटी रेवोल्यूशन, यानी कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में जो चेंज आया है, ये भी मतलब एक तरीके से नई टेक्नोलॉजी का ही उदाहरण है। Modernisation, however modernisation in the context of goals of plan in India has a social angle as well. Modernisation of social outlook, अब वो करेंगे, उम, ये तो था टेक्नोलॉजी से, अब नीचे बता रहे हैं कि modernisation of social outlook, conventional wisdom, wisdom without a valid reason must give way of modern outlook. It include, uh, includes issues like empowerment of women. अब वो करेंगे देखिए अगर समाज की बात करें तो यहाँ पर क्या आ गया कि जो भी औरतें हैं, जो फीमेल हैं, वुमेन हैं, तो उनको क्या मतलब पहले के कंपैरिजन में क्या उनकी रेपुटेशन बढ़ी है या घटी है, तो ये समाज की उससे आ गया। आत्मनिर्भरता की बात करते हैं जो हमारी, अ, लॉन्ग रन ऑब्जेक्टिव होते हैं। अब देखिए it refers to state of being able to provide essential goods particularly food grains, यानी कि मेनली क्या उत्पा-, जो भी आपकी खाने पीने की वस्तुएं, क्या कोई स्टेट आपको ये प्रोवाइड करवा पा रहा है या नहीं, with the help of others, यानी कि किसी दूसरे देश की आपको हेल्प की जरूरत ना पड़े। देखिए उन्नीस सौ छियासठ से पहले क्या था कि हम फूड ग्रेन्स को भी इंपोर्ट करते थे। अब हमारे पास फूड ग्रेन्स इतने हैं कि यदि कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमें किसी भी दूसरे अदर कंट्री से हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं है। वही बात है यहाँ पर। अब this goals was according a high priority during the first seven plan. तो करें कि पहले जो सात प्लान थे ना वो इसी के ऊपर फोकस रहे हैं भाई।
देखिए, जो India का जो बेसिक आइडिया था वो ये नहीं था कि हमें अपनी Economy का दूसरे देशों के सामने खोल कर दिखाना है, ठीक है ना, क्योंकि हम तो दूसरे देशों के ऊपर डिपेंड थे, इसेंशियल जो हमारी आवश्यकताएँ थी, गुड्स थी, उनको पूरा करने के लिए। इनीडेड आवश्यकता हुई। It happened in 1965, ये मतलब जरूरत पड़ी 1965 में। क्या हुआ, जब हमारा यूएसए के, सॉरी पाकिस्तान के साथ युद्ध हो रखा था, ठीक, तो इसने वार्निंग दी यूएसए ने कि आप क्या करना है कि जो भी आपका ये युद्ध हो रखा है पाकिस्तान के साथ, आप इसको रोको, ठीक है, इमीडिएटली रोको, नहीं तो हम आपको जो भी मतलब, अ, एक्सपोर्ट करते हैं उसको हम बंद कर देंगे, जो भी हम आपको एक्सपोर्ट करते हैं फूड ग्रेन्स का उसको हम बंद कर देंगे। फिर तो हम India को क्या हुआ कि हमें सेल्फ सफिशिएंट हो जाना चाहिए, कि आत्मनिर्भर हो जाना चाहिए। It was necessary for a developing country like India achieve self-sufficiency in for, uh, food grains production. Otherwise, these countries has ill food exporting countries like USA support their political ag-, agenda. India was pestered, uh, to end war with Pakistan for fair food grain supplies from USA. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें। अब उसकी बात है कि शॉर्ट पीरियड goals, यानी कि जो ये तो थे लंबे समय की बातें, अब जो अल्पकाल की है वो क्या है कि when the first plan initiated the country was battling severe to shortage of food grains according the first plan focus on the higher agriculture production. तो करें कि हमारे देश में ना उत्पादन की कमी थी, तो हमारा जो पहला प्लान था ना वो एग्रीकल्चर बेस्ड था, और हमें क्या करना था कि आए, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन होना चाहिए। और क्या था इसमें, जो सेकेंड प्लान था हमारा, यानी कि पर्टिकुलर पर्टिकुलर चीज़ के ऊपर फोकस किया गया, पहले एग्रीकल्चर के ऊपर, दूसरा हैवी इंडस्ट्री के ऊपर, ठीक है, सेकेंड प्लान में। और थर्ड प्लान के अंदर क्या था कि हमें नीड हुई सेल्फ सफिशिएंसी की, कि हमारा जो है ना हमें आत्मनिर्भर बनने की ज़रूरत है। अच्छा, जो हमारा फोर्थ थर्ड प्लान तो सेल्फ सफिशिएंसी के ऊपर था। फोर्थ प्लान जो था हमारा फोकस था कि प्राइस स्टेबिलिटी और full utilisation of a man power. तो ये ध्यान रखना कि जो हमारा फोर्थ इस पर था। एलिवेशन ऑफ पॉवर्टी आज, uh, was the principle of जो, यानी कि फिफ्थ और सिक्स्थ प्लान का क्या था, फिफ्थ प्लान का क्या था कि मतलब हमें अच्छ-, अ, क्या करना है कि बेरोज, अ, जो पॉवर्टी है ना, गरीबी है ना, उसको ख़त्म करना है। Six plan while the seventh plan against the stress the need for the greater employment opportunities. तो देखिए जो हमारा छठा प्लान था और सातवां प्लान था वो हमारे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी के ऊपर बेस्ड था। ठीक, एक एक चीज़ को ध्यान रखना, इसको नोट डाउन करते रहना कि तीसरा प्लान सब सेल्फ सफिशिएंसी के ऊपर, जो फोर्थ प्लान था प्राइस स्टेबिलिटी और, अ, full utilisation of a man power, और ये फिर मतलब जॉब अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए। आठवां जो प्लान था वो पूर्ण रोजगार के साथ, अ, यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन। देखिए ध्यान रखना कि आठवां प्लान जो है ना यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन के ऊपर बेस्ड था, पूर्ण रोजगार के साथ साथ यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन।
उसके बाद है कि growth, price stability and environmental sustainability were the principal objective ninth plan. देखिए ग्रोथ, प्राइस स्टेबिलिटी ये तो पहले भी हो चुके हैं प्राइस स्टेबिलिटी के बारे में, तो, तो इन्वायरमेंट सस्टेनेबिलिटी के ऊपर कब फोकस किया गया, नौवें प्लान के ऊपर। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं बट मोटी हैं, ठीक है, इनको ध्यान रखना। दसवां जो प्लान था इसके ऊपर क्या है कि बेटर क्वालिटी लाइफ होनी चाहिए हमारी। उसके बाद poverty reduction, job creation and protection of environment were the focus area जो इलेवेंथ प्लान। तो जितने भी मैंने आपको बताए हैं तो ये सारी चीज़ें इसमें कुछ भी पूछ सकता है, तो प्लीज़ ये ध्यान रखना, इनको नोट डाउन कर लेना। ट्वेल्थ प्लान किसके ऊपर फोकस कर रहा था, sustainable as well as inclusive growth, ठीक है ना, sustainable as well as, as well as inclusive growth, तो सबको साथ में लेकर चलना। अब देखो कि पहला प्लान कब से कब तक था, इक्यावन से छप्पन तक। तो ध्यान रखना कि पहले से तीसरे तक तो हमारे कंटिन्यू रहे। इसमें क्या था कि increase in agriculture production, equitable distribution of production, income and equitable में आप इक्वी समझ गए ना इसका मतलब क्या है, पीछे जो आपने पढ़ा था इक्वल और इक्विटेबल में। उसके बाद देखिए दूस-, दूसरे वाला प्लान क्या था, increase in production, industrial production, development heavy industry के ऊपर फोकस था। तीसरा plan self sufficiency, generation of employment opportunity, reduction in inequality, ये पहले आप पढ़ चुके। तो जो, अ, इसके बाद क्या हुआ, तीन साल का एक तरीके से इसको हमने एनुअल, एनुअल प्लान या हॉलीडे प्लान के नाम से जानते हैं, अगर पूछे तो 1966 से 69। इसी में ग्रीन रेवोल्यूशन आ जाता है, तो कई सारी प्रॉब्लम होती है, भारत पाकिस्तान युद्ध हो जाता है, तो कई सारी प्रॉब्लम है। अ, चौथा प्लान का जो टाइम पीरियड है 69 से 74, उसके बाद है 74 से 79। तो अब देखिए तीन प्लान पहले हुए कॉन्टीन्यूस, फिर बीच में तीन साल का गैप आया, उसके बाद दो प्लान फिर कॉन्टीन्यूस रहे। और ये देख लेना कि किस किस के ऊपर, अ, फोकस किया गया है। अब देखिए अगर आपका फिफ्थ प्लान है तो क्या है कि living of standard with the focus of weaker section of the society. दो प्लान फिर कॉन्टीन्यूस रहे, फिर आपका गैप आया, ठीक है ना, यहाँ पर। उसके बाद फिर क्या हुआ, यहाँ पर फिर दो प्लान कंटिन्यू रहे, 80 से 85, ठीक है ना, 80 से 85 इसके जो आपका, अ, सिक्स्थ प्लान है, और सेवेंथ प्लान जो आपका 85 से 90। अब उसके बाद फिर गैप आया, जैसे यहाँ पर था ना कि 1979 से 80 तक का था, यहाँ पर 90 से 92 तक का आया, तो ये फिर यहाँ पर गैप आ जाता है। तो एट्थ प्लान आपका। तो इसका मतलब क्या है कि 1990 तक है ना आपके कितने प्लान कंप्लीट हो चुके थे, सात। ठीक, तो ध्यान रखना 1990 तक आपके सात प्लान कंप्लीट हो चुके थे। पहले कंप्लीट तीन रहे, फिर गए पा, फिर दो रहे, फिर गए पा, फिर दो रहे, फिर गए पा। उसके बाद जो आठवां है, उसके बाद आठवें से लेकर जो आपका ट्वेल्थ प्लान आया उस वो भी आपका मतलब कंप्लीट रहे। ये भले ही जो आपका कब तक था, बारह से सत्रह तक का, ठीक है, लेकिन 2015 में ही क्या आ गया, नीति आयोग आ गया। तो ये ध्यान रखना आपको, ये पढ़ लेना थोड़ा थोड़ा कि इसमें क्या पूछा गया। अब ये पूछ रहे हैं, ये बता रहे हैं आपका फीचर्स ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी। अब उन्नीस सौ इक्यानवे की आपकी जो इकोनॉमिक पॉलिसी उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो उन्नीस सौ इक्यानवे की जो पब्लिक जो उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी वन की जो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी, इसमें क्या है, एलपीजी के बारे में आपको बात करनी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ठीक, तो इन चीज़ों के बारे में इसमें बात की गई है। अब जब उन्नीस सौ नब्बे तक आपके कितने प्लान कंप्लीट हो चुके थे, कितने, सात, ठीक है ना। उसके बाद फिर गैप आया नाइनटीन नाइन्टी वन का, उसके बाद नाइन्टी टू से फिर आपके स्टार्ट हुए, एक सेकेंड देखिए नाइन्टी टू से स्टार्ट हुआ था, नाइन्टी टू से नाइन्टी सेवन, फिर नाइन्टी सेवन से दो हज़ार दो, दो हज़ार दो से दो हज़ार सात, दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह। उसके बाद है कि इसकी क्या विशेषताएं थी। Planning in India has witness a market shift in the economic policy of the government in the year 1991। तो कहें कि जो प्लानिंग थी ना हमारी, मार्केट शिफ्ट हो गई थी, ठीक है ना, market shift in the economic policy के ऊपर। आपको पता है कि आपके पास जो है ना, जब एलपीजी किसकी रिकमेंडेशन पर आप लेकर आए थे, मैं बहुत पहले आपको बता चुकी हूँ किसकी, आईएमएफ की, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। उन्होंने हमारा, हमें गिरवी लो-, अ, गोल्ड गिरवी रखकर वहाँ से पैसा उधार लेना पड़ा था। मैक्सिमम हमारे पास कितना होना चाहिए, तीन महीने का मतलब, अ, जो रिजर्व है ना हमारे पास होना चाहिए। उस टाइम पर एक वीक का नहीं था शायद, ऐसा कुछ था, मैंने आपको पहले बताया हुआ, तो ध्यान से उस चीज़ को फॉलो कर लेना। Accordingly, features of economic policy are often studied separately of pre 1991, वह करें उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले period and post 1991। The present section, वो करें कि हम यहाँ पर तो उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ इक्यावन से मतलब the present section describe the features of economic policy between the period 1951 से 1991 की हम बात करेंगे। Heavy reliance of a public sector, देखिए दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इंडस्ट्रियल पॉलिसी मैंने आपको करवाई है ना इंडस्ट्री के बारे में, तो ध्यान रखना वहाँ पर। पहले इंडस्ट्रियल पॉलिसी कब आई थी 1948 में, दूसरी कब आई थी 1956 में। आप ये देखोगे 1956 से लेकर ठीक है ना। 1956 से लेकर लगभग, वैसे तो 1980 तक की बात बोली जाती है, लेकिन 1991 तक जो मेन रोल रहा ना वो गवर्नमेंट का मैक्सिमम रहा और प्राइवेट सेक्टर का मिनिमम रहा। लेकिन नाइनटीन, आफ्टर 1991 प्राइवेट सेक्टर का रोल जो है वो बढ़ गया और गवर्नमेंट का कम हो गया। इसी कारण से तो 1992 में आप देखोगे डिसइन्वेस्टमेंट जो है वो करना स्टार्ट कर दिया था। वही है कि heavy, heavy reliance on public sector, public sector को थोड़ा सा रिलैक्स कर दिया गया। Ninety, uh, prior to 1991 indicate heavy reliance on a public sector. Thus, in industrial policy, uh, re-, uh, resolution, resolution 1956 as many as, अब ये ध्यान रखना आपको, यहाँ पर महत्व है ये, ठीक है ना, रिलैक्स नहीं, यहाँ पर महत्व है कि पब्लिक सेक्टर का महत्व रहा कब, 1956 से लेकर 1991 तक। तो देखिए 1956 में जो आपकी सेकंड इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी, ये ध्यान रखना, जो, अ, सेकंड इंडस्ट्रियल पॉलिसी आई थी उस टाइम पर क्या था कि 17 इंडस्ट्री जो है ना पब्लिक सेक्टर के पास थे और 12 जो इंडस्ट्री थे public sector as against the twelve, 12 industry, um, किसके पास थे, प्राइवेट सेक्टर के पास थे, ठीक। तो इसका मतलब क्या आ गया कि गवर्नमेंट के पास ज़्यादा, प्राइवेट सेक्टर के पास कम है, और प्राइवेट सेक्टर के पास सिर्फ वही थे जो छोटे मोटे चिप्स चाप्स ये बिस्कुट बनाने वाले, यानी कि जो लो लेवल के थे। हैवी जितने भी मेन रीढ़ की हड्डी थे वो सारे गवर्नमेंट के पास थे। यानी कि वही है कॉम्प्रिहेंसिव, अ, की बात थी, वैसे तो दोनों चीज़ें थी, लेकिन सोशलिस्ट, सोशलिस्ट ज़्यादा था प्राइवेट के बजाय। Regulated development of private sector, तो वो कहने रेगुलेट किया गया, प्राइवेट सेक्टर के ऊपर चेक्स लगाए गए। According to Industrial Act 1948, new industry is the private sector could not be established without a license and, uh, registration. वो कहें कि एक्ट 1948 के तहत तो कोई भी अगर आपको लाइस मतलब इंडस्ट्री एस्टेब्लिश करनी है तो आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। इसके लिए एम आर टी पी आपने पढ़ा ना, monopolies and restrictive trade practice act 1969 में आया था ये। Several restriction on the ex-, expansion of the existing industry in the private sector, जो भी प्राइवेट, अ, इंडस्ट्री थी उनके ऊपर बहुत सारे इन्होंने मतलब एक तरीके से बाधाएँ लगाई हुई थी 1969 के एक्ट के तहत। Regulated development of private sector was ensure that there was no concentration of economic power in the private hands, वही ताकि मतलब जो प्राइवेट सेक्टर उसके पास ज़्यादा पावर कहीं ना चली जाए। प्रोटेक्शन किया गया small scale industry and regulation of the large scale industry, वो करे कि प्रोटेक्ट किया गया स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को। एक सेकेंड, अब देखते हैं, देखना कि जो large scale industry was regulated through the वही एम आर टी पी एक्ट लगाकर उनको रिस्ट्रिक्टेड किया गया। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को क्या किया गया, प्रमोट किया गया, ठीक है ना। Other hand was offered protection from the, यानी कि कंपटीशन से इनको बचाया जा सके।
अरे यार क्या चल रहा है। Certain areas of production were exclusively reserve, यानी कि बहुत बड़ा एरिया ऐसा है जो रिजर्व किया गया था कि यहाँ तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है उन्हीं का उत्पादन होगा, पर्टिकुलर लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री जहाँ पर ज़्यादा लेबर का यूज होता है, such as a readymades, garments, chemicals, leather products, यानी कि जो भी कुछ ऐसे प्रोडक्ट है भाई ये बस रिजर्व कर दिए छोटे इंडस्ट्री इनको बनाएंगे। Financial institution were developed to cater to the needs of the small scale industry. Several boards like handlooms boards, silk boards, ये भी थे, मतलब स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के लिए ही इनको बनाया गया था। अभी तक ऐसा कुछ नहीं है। अब ये ध्यान रखना कि क्या क्या हुआ है, ठीक है ना, क्योंकि विशेषताएं पढ़ रहे हो आप, कोई विशेषता देकर आपसे पूछ सकता हो। Development of heavy industry of strategic significance. Industry वो करें कि industries like electri electricity generation, engineering goods, iron steel industry, ये क्या है, मतलब identify as a strategic significance. These industries were were to be developed by priority basis. वो करें को डेवलप किया गया इनकी प्रायोरिटी के आधार पर, ठीक। तो डेवलपमेंट किया गया हैवी इंडस्ट्री, तो स्ट्रेटजी के हिसाब से इनको। उसके बाद है कि focus on saving and investment, यानी कि सेविंग होगी तो इन्वेस्टमेंट होगा, तो इनके ऊपर भी फोकस किया गया। उसके बाद है कि प्रोटेक्शन फ्रॉम फॉरेन कंपटीशन, यानी कि बाहर से जो भी फॉरेन प्रोटेक्शन किया गया, जो फॉरेन नर का जो कंपटीशन है उससे। Domestic industry was protected from foreign competition. High import, क्या क्या था कि जो हम इंपोर्ट करते हैं उसके ऊपर ट्रेड जो हम करते हैं इंपोर्ट करते हैं उसमें क्या क्या क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शन जिसको कोटा बोलते हो वो इम्पोज कर दी गई, और हाई ड्यूटीज लगा दी गई, यानी कि इंपोर्ट के ऊपर जो टैरिफ लगता है वो हाई कर दिया गया, और वहाँ से जो मंगाते हो कोटा डिसाइड करते हैं भाई इससे ज़्यादा आप नहीं लेकर आ सकते। या फोकस ऑन द इम्पोर्ट्स, यानी कि हमने क्या किया कि जो भी हम बाहर से मंगवाते हैं उसको अपने देश में ही बनाने लग गए। रिस्ट्रिक्शन इन फॉरेन कैपिटल, जो भी मतलब बाहर से जो भी इन्वेस्टर आएंगे इन्वेस्टमेंट करेंगे उसके ऊपर भी हमने रेगुल उसके रेगुलेशन लगा दीजिए। फेरा आया था ना, फेरा, उसके बाद क्या आया, फेमा आया। तो फेरा फेरा रिस्ट्रिक्शन लगाने के लिए थे, फेरा फेमा रिलैक्स करने के लिए था। सेंट्रलाइज प्लानिंग स्टार्ट कर दी गई कि programs of growth and development at the at the state level were aligned the centralized planning, that is the objective growth specified the state level did not contradict with the overall strategy of growth specified in the five. वही है कि मतलब एक सेंट्रलाइज थी आपकी प्लानिंग, भाई ऐसा नहीं था कि मतलब जो ओवरऑल जो हमारी five year plan के अंदर हमने जो भी काम कर रहे हैं, ठीक है ना, तो वो कोई कॉन्ट्राडिक्ट ना कर जाए।
वही है यहाँ पर कि सक्सेस कितना रहा, तो इंक्रीज इन नेशनल इनकम देख लेते हैं कि नेशनल इनकम कितना बढ़ा था आपका। फर्स्ट प्लान में growth rate of national income 2011-12 के प्राइस के बारे में, साथ ही 2017-18 की बात करें तो प्लान तो यही है बस आपके। तो पहले में आपका 4.6 था, फिर आपका 4.1 था, यानी कि पहले ज़्यादा था, फिर कम हुआ, फिर और कम हुआ, फिर कम हुआ, ठीक, फिर बढ़ गया आपका, फिर इतना हुआ, फिर इतना हुआ। अभी आपको बता रहे हैं कि during the period prior to planning national income of India increased at the rate of just, वो करें सिर्फ पाँच जीरो पॉइंट पाँच परसेंट, यानी कि आधा परसेंट के हिसाब से बढ़ रही थी आपकी। थोड़ा सा नीचे करते हैं, बेस ईयर की बात करें, पहले बेस ईयर कौन सा था 2004-5, फिर हमने कौन सा कर लिया था 2011-12। This has pushed the GDP growth of the year thirteen fourteen six point nine percent from the earlier estimation of four point seven percent. दो हज़ार चार पाँच के हिसाब से देखें तो कितनी थी चार पॉइंट सात परसेंट, और दो हज़ार तेरह चौदह के अकॉर्डिंग कितना था छः पॉइंट नौ परसेंट। बस कुछ नहीं है, आपने तो ये देखना है, यहाँ पर दिया हुआ ना कि increase in national income during the first plan was कितनी थी 4.6% per annum and the targets of 2.1, इनके पहले हम 2.1 का टारगेट था लेकिन आपने अचीव की, तो इसलिए हमारा पहला प्लान क्या था सक्सेस था। Second and tenth plan the target was the rise national income by 5% per annum, but this target was achieved only between fifth and tenth. अब ये ध्यान रखना, देखिए पहले हम हमने पहला प्लान हमारा सक्सेस रहा क्योंकि 2.1 हमने टारगेट रखा था लेकिन हमारी 4.6 रही। अब देखिए इस पॉइंट में पढ़िए, between the second and tenth plan, second से लेकर दसवें प्लान के बीच की बात करें, टारगेट था कितने का कि राइज नेशनल इनकम 5% से, but this target was achieved only, वो करें सिर्फ ये अचीव किया गया पांचवें और दसवें प्लान में। तो इसका मतलब क्या हुआ, एक पाँच सात ना एक पाँच दस आए हैं अभी तक तो यहाँ पर, लेकिन इनके बीच में एक और ऐसा प्लान है जो कि सफल रहा था। जब मैंने वहाँ पर आपको प्लानिंग करवाई ना तो वहाँ पर ये ध्यान देना कि कौन कौन सी, क्योंकि अब की बार नेट में भी क्वेश्चन पूछा गया था, नेट था या स्टेट था, ऐसा कुछ था। तो ये ध्यान रखना कि हमें पाँच परसेंट था टारगेट हमारा इन दोनों के बीच में, लेकिन पांचवा और दसवां प्लान ही ऐसा था जिसको हम अचीव कर पाए थे। तो यही क्वेश्चन पूछेंगे आपसे, increase in national income during the eleventh plan was seven point five percent against the target, यानी कि देखिए नौ परसेंट का था लेकिन हमें प्राप्त कितनी हुई सात पॉइंट पाँच परसेंट। उसके बाद ये बात बता रहे हैं आपको, increase in national income during the twelfth plan six point one percent against the target of eight percent. दो हज़ार अठारह उन्नीस में increase in the national income estimated six point nine, खाली दो हज़ार अठारह उन्नीस में इतना इंक्रीज हुई थी।
और वही increase in per capita income first plan में कितनी थी, 2.7% थी और बारहवें प्लान में 5.5% थी। During the period prior to planning rate of increase in per capita income had only been notational, तो वो कहने की ये एक तरीके से इंक्रीज हुई है आपकी, ये सफलता है इसकी। During the period planning initial the pace of growth कितनी थी, देखिए यहाँ पर नीचे चलो, शाबाश, 2.7%, तो वही बात बताइए कि 2.7% थी, बट इट पिक्ड अप सबसे सब्सिक्वेंटली। इलेवेंथ प्लान में कितना था ये, 6% थी। ट्वेल्थ प्लान में कितना था ये, 5.5% थी। 2017-18 एंड 18-19 में rate of increase per capita income 5.7% and यानी कि 17-18 में पाँच पॉइंट पर, सात परसेंट थी, 18-19 में पाँच पॉइंट। ये तो आपको करंट का करना पड़ेगा, ये मैंने आपको वहाँ पर करवा रखा तो वहीं से कर लेना। Rise in saving and investment, अब ये देख लेना कि कितना है, ठीक है। तो 1950-51 में कितना था, 9.3% था, ये लगभग लगभग इतना ही मिलेगा आपको, 32.3% इन्वेस्टमेंट है ये। अब वो करें कि 1950-51 में nine point saving was nine point कितना था, 3, यहाँ पर 3 है ना, तो ये 9.3% ही लिख लेना। उसके बाद इंक्रीज इन कितना हुआ, 31% बाय द एंड ऑफ, यानी कि ग्यारहवें प्लान के एंड में कितना था ये, ग्यारहवें प्लान की बात कर रहे हैं भाई, ठीक है ना, इलेवेंथ प्लान में 2011-12 में एज वाज एस्टिमेटेड थर्टी, थर्टी पॉइंट फाइव परसेंट सेवनटीन एटीन में इतना, ठीक है। तो ये ध्यान रखना 17-18 में इतना। देखो बच्चे ये इन्वेस्टमेंट है, ठीक है ना, ये इन्वेस्टमेंट और ये सेविंग है, ठीक है ना, ये 9.5% ही है और ये इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद देखो ये इन्वेस्टमेंट था कि 31%, ठीक है, और 2011-12 के आधार पर, और, अ, जो मतलब 2017-18 में 30.5% इन्वेस्टमेंट वही है कि 9.3% था, वो करेक्ट है डेटा, मैंने सोचा कि वहाँ पर इन्वेस्टमेंट तो 9.3% और 17-18 में कितना है, 32.3%, ठीक है। जरूरी है भाई सेविंग और investment. Institutional and technological change in agriculture हुए ना, तो इसमें क्या हुआ था, लैंड रिफॉर्म्स हुए थे, empower, improvement in the technology, technology improvement हुई, तो ये वही है लैंड रिफॉर्म्स में क्या क्या हुआ था, ये पहले कर ही चुके हो आप। वही है कि H I V, H Y V जो मतलब हाई वेराइटी सीड्स की बात की गई थी, कहाँ से ये इम्पोर्ट किए थे हमने, बताना एक बार। Growth and diversification of industry, यानी कि ग्रोथ और जो मतलब डाइवर्सिफिकेशन की गई इंडस्ट्री की। Five year plans gave a big push of, to the basis basic and capital goods industry, iron, steel, machinery, chemical, fertilizers, तो मतलब इनके ऊपर था फोकस हमारा।
During the planning period growth rate of industrial production has been around seven percent थी एक साल के हिसाब से। इलेवेंथ प्लान में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ग्रोथ रेट कितनी थी? सेवन पॉइंट टू परसेंट थी। इट इंक्रीज सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट, वो करें कि दो हज़ार अठारह उन्नीस में इतनी थी। तो ये वाले तो ये आपको पहले कर चुके हो, बस यहाँ पर मोटा मोटा देख लेना। Consumer goods industry has substantially grown in the achieve, हमने सेल्फ सफिशिएंसी हमने फूड ग्रेन्स में प्राप्त कर ली थी। Indian economy is now ranked as the tenth largest industrial economy, यानी कि हम दसवें नंबर पर इंडस्ट्री के उसमें आते हैं पूरे वर्ल्ड में। इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर की ये बात की जा रही है। इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या है कि transport, communication, irrigation, power generation, तो ये सारी इंश्योरेंस फैसिलिटीज, तो ये सारी आ जाएंगी इसमें। India की रेलवेज की बात की जा रही है, has becomes one the world largest railway network है, ठीक है ना, हमारा लार्जेस्ट। अब कैपेसिटी की बात करें उन्नीस सौ पचास इक्यानवे सिर्फ इतनी थी, तेईस सौ मेगावाट की। आप देखो कितने की है दो हज़ार उन्नीस में इतने मेगावाट की है, three five six eight eight one eight. The revolutionary growth of I, यानी कि हमारा जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर है उसने हमारा बहुत ही अच्छा मतलब ग्रोथ दिखाई है। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि यहाँ पर एजुकेशन, हेल्थ, इनकी बात की जा रही है तो वो ये भी हमारे इम्प्रूव हुए हैं, ठीक है ना। तो डेथ रेट देखिए, ये ध्यान रखना कि death rate comes down six point three percent, ठीक है ना, इसमें, और उन्नीस सौ इक्यावन में कितनी थी, सत्ताईस पर थाउजेंड थी, ठीक है। अब दो हज़ार सत्रह में कितना है कि एक हज़ार पर जो डेथ होती है ना वो सिक्स पॉइंट थ्री, और उन्नीस सौ इक्यानवे कितनी थी, सत्ताईस थी। ध्यान रखना इस चीज़ का। एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी पहले हम कितने थे उन्नीस सौ पचास इक्यावन में बत्तीस साल हमारी जो ना डेटा के अकॉर्डिंग भाई इतनी लाइफ थी, एवरेज लाइफ जो थी। वैसे तो सौ साल भी जी जाए वो तो एक एक्सेप्शनल केस थे ना, बट लेकिन आपकी जो डेटा के अकॉर्डिंग बत्तीस साल थी, लेकिन अब कितने है सिक्सटी नाइन पॉइंट फोर। अब हाँ ये ध्यान रखना क्या लिखा हुआ कि as regards educational facilities the number of school going student increase three folds. तो करें कि एजुकेशनल फैसिलिटीज स्कूल गोइंग की बात करें स्टूडेंट की तो थ्री, तीन गुना बढ़ गया और कॉलेज में पाँच गुना बढ़ गया। अगर मान लेते हैं कि पहले तीन था तो तीन गुना कितना हो जाएगा नौ, और पहले अगर तीन था तो आप पाँच करें तो पंद्रह हो जाएगा, तो इतना। तो स्कूल गोइंग में तो डिफरेंस आ तीन गुना और कॉलेजेस में आ पाँच गुना, ध्यान रखना ये। एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं, देखते हैं एम्प्लॉयमेंट में क्या हुआ। बहुत सारी स्कीम पंचवर्षीय योजना के अंदर चलाई गई। During the eleventh plan unemployment rate comes down from, वो करेगी दो हज़ार चार पाँच में ना एट पॉइंट थ्री परसेंट थी। अच्छा एट पॉइंट थ्री परसेंट से कितना गिर गई थी दो हज़ार ग्यारह बारह में पाँच पॉइंट छः परसेंट।
इट इंक्रीज, तो वो करेंगे लेकिन 11-12 में तो ये गिर गई थी, 2018-19 में, मतलब प्रोजेक्टेड फिगर था ये हमारा। अब ये देखना पड़ेगा भाई अब मतलब हमारी अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी दर कितनी है, ठीक है ना, ये डेटा मत लर्न करना। In the twelfth five year plan government has fix the target, वो करेंगे जो बा-, अ, हमारा बारहवां प्लान था तो उसमें क्या था, 50 मिलियन लोगों को रोजगार दिया जाएगा। इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें, ये ट्रेड आपका कंप्लीट हो चुका, तो यहाँ पर बार बार मत देखना, ठीक है ना, इसको एक बार बस ओवरव्यू कर लेना कि कुछ छूट ना जाए आपका, ठीक है ना। बाकी इसमें कुछ नहीं है, ये आप कर चुके हो। फेलियर है, फेलियर देखते हैं क्या कि हमने एलिवेशन ऑफ पॉवर्टी के लिए बहुत सारे मतलब प्रोजेक्ट लेकर आए, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे elevation of poverty was central theme of planning, but वह करें सेंट्रल थीम थी हमारी ये प्लानिंग में, बट आज के टाइम पर भी कितना 21.9 जो है परसेंट जो मतलब पॉवर्टी है वो देश में बिलो पॉवर्टी लाइन रहती है। और ये मैं आपको करवा चुकी हूँ सुरेश तेंदुलकर कमेटी और तेंदुलकर और कौन सी थी रंगराजन, हाँ दो कमेटी में आपको करवा चुकी हूँ ना, तो दोनों कमेटी का आप करके जाना। <clears throat> तो करें कि जो हाई रेट ऑफ इन्फ्लेशन, ठीक है ना, तो अल्स, अ, देखिए because by and large have the fail to the, वो करेंगे हम इन्फ्लेशनरी सिस्टम को कंट्रोल नहीं कर पाए। Five year plans real income of the people has ten, वो ये है कि जो, अ, खरीदने की क्षमता ना आपकी वो कम होती जा रही है। Econo-, economic divided between have and have nots extended to rise, किसी के पास है किसी के पास नहीं है, ये डिफरेंस बढ़ता जा रहा है गब-, गरीब अमीर का। First plan is only, only exception when price level slide down, वो करें पहला प्लान ही बस ऐसा था जिसमें प्राइस जितने थे ना उसके कंपैरिजन में घटे थे, बट इसके आज तक कोई भी नहीं है, मतलब ऐसा प्लान नहीं है जिसमें घटे हो, आज तक बढ़ते ही जा रहे जो मतलब इन्फ्लेशन है। अनएम्प्लॉयमेंट क्राइसिस, बेरोजगारी आप देख ही रहे हो। Get the, uh, while more and more opportunity employment have been generated, बहुत सारी ऐसी अपॉर्चुनिटी हैं जो रोजगार देने के लिए दी जा रही हैं, लेकिन फिर भी जो है ना बेरोजगारी है ना कम नहीं हो रही। At the end of first plan nine fifty three lakh person were unemployed, वह करें 53 लाख ऐसे लोग थे जो बेरोजगार थे। This number rose to, uh, cover 4 crore at the end of eleven plan, वह करें जब इलेवेंथ प्लान था तो उस टाइम पर 4 करोड़ बेरोजगार थे। 2016 में कितना था, 4.35 थे। दिस इमर्जिंग वो देख लो अभी बढ़ता जा रहा है। तो अनएम्प्लॉयमेंट क्राइसिस तो पहले वाले पॉइंट के साथ ही इसको लिंक करके इसको देख, इसका करंट डाटा मैंने करवाया हुआ है वहीं से करना है। इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं है, स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है ना, पॉवर्टी और प्रॉस्पेरिटी में एक तरफ झुका हुआ है।
अच्छा, एक और आपको करके जाना, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है ना, उसको आप पढ़ के जाओगे। ये थे आपके सारे बातें मैंने आपको बता दी हैं कि इकोनॉमिक प्लानिंग क्या है, डायरेक्टिव प्लानिंग क्या है, कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग क्या है, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स क्या है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग क्या है, शॉर्ट टर्म, यहाँ से पढ़ सकते हो आप, ठीक है ना। Features of economic policy pursued under the planning, क्या क्या काम करना था यहाँ पर, अचीविंग प्लानिंग, फेलियर प्लानिंग, ठीक है। तो ये आपका एक और टॉपिक कंप्लीट हो गया है।